So hello and welcome to SSC Adda. SSC Adda पे आप सभी का स्वागत है and this is your science faculty Amit Singh in front of you. रात के 10 बज चुके हैं और मैं आपके सामने हाजिर हो चुका हूं। तो आइए स्वागत करते हैं आप सभी का। और आज के साइंस के सेशन में करीबन 10 नहीं, 20 नहीं, 30 नहीं, 40 नहीं, 50 भी नहीं, 60 सवाल हैं। तो आज हम 60 सवालों को पूरे बेहतर तरीके से करने जा रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि आप सबको भी आज के इस सेशन में भरपूर आनंद मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में है क्या, what is so good in today's session, आज सबसे बेहतर है क्या? तो जो हरियाली, जो वनस्पति, जो जीव जंतु, जो पहाड़, भूधर, ब्रिज, कल कारखाने, नदियों में ये जल का समायोजन, बर्नौली का थ्योरम, या फिर मैं बात करूं आर्किमिडीज के उत्प्लावन का नियम, लॉ ऑफ फ्लोटेशन जिसे हम कहते हैं, नदियों में ये वेव का क्रिएट होना, है ना, बड़ी बड़ी ब्रिजों में जो तन्यता देखने को मिलती है, पृष्ठीय तनाव वेसल्स में यानी उन वॉल्यूमेट्रिक चीज़ों में देखने को मिलती है जो किसी आयतन के जल को या किसी द्रव्य को होल्ड कर पाते हैं। इतनी बड़ी बड़ी इमारतें किसके ऊपर आधारित हैं? फिजिक्स पे, केमिस्ट्री पे और बायोलॉजी पे। अगर कोई तत्व आपस में एक दूसरे से रासायनिक सूत्र से ना बंधता तो क्या ये आपस में इतनी बड़ी बड़ी गगनचुंबी इमारतें खड़ी हो पाती? क्या लहरों के इस जलप्रपात का इस्तेमाल टरबाइंस पे ना किया जाता तो क्या हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स वगैरह खड़े हो पाते? आज द्रव्यों के अंदर भी ये तेजी से चलती हुई ये नाव इतने तेजी से चल रही है तो इसके पीछे कोई ना कोई डायनामो या मोटर लगा हुआ है। एक तरफ जहां हमें रेगिस्तान दिखता है तो कहीं नदियां दिखती हैं, इसका मतलब सबके अपने रासायनिक सूत्रों में कोई ना कोई बदलाव तो है। इतने पहाड़, भूदड़, जो हमें अलग अलग वनस्पति, जन जनजाति, हम इंसान, अलग अलग प्रजातियां दिखती हैं, हर एक के पीछे विज्ञान है और उन्हीं विज्ञानों को हमें एक एक करके सवालों के जरिए SSC GD को इस बार उड़ा देना है। तो स्टार्ट करते हैं आज। गुड इवनिंग एवरीवन, एक बार जय हिंद, हर हर महादेव का नाम लेके स्टार्ट करते हैं। और पहला सवाल स्क्रीन पे आने जा रहा है। इसके पहले कि पहले सवाल को मैं बताऊं एक खास बात कि SSC सिलेक्शन पोस्ट के लिए कंप्लीट फाउंडेशन बैच आपको दिख रही है। कंप्लीट फाउंडेशन बैच मात्र तेरह सौ अस्सी रुपए में, कितना? मात्र तेरह सौ अस्सी रुपए में आपको अवेल हो रहा है कोड वाई डबल टू थ्री पे। Y double two three magical code लगाते ही आपको पूरी SSC सिलेक्शन पोस्ट की तैयारी एक अक्टूबर से ग्यारह से आठ बजे के बीच आपको मिल जाएगी। आपके सामने टीम मौजूद है। चलिए पहले सवाल के लिए तैयार हैं आप सभी? तो पहला सवाल कि जब एक व्यक्ति वृद्धा हो जाता है जब एक व्यक्ति वृद्धा हो जाता है, ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर एक रक्त वाहिनी के अंदर का है, जिसमें ब्लड में आरबीसी, प्लेटलेट्स, ये सारी एक शिरा के अंदर से होते हुए बह रही है। तो सवाल ये पूछा गया कि जब एक व्यक्ति वृद्धा हो जाता है, बूढ़ा हो जाता है, तो उसका रक्त दाब बढ़ जाता है, घट जाता है, उतना ही रहता है या बदलता रहता है। तो जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, जो रक्त वाहिनियां हैं, जो रक्त वाहिनियां हैं, उनका जो क्रॉस सेक्शन यानी अनुप्रस्थ कटाव का ये जो क्षेत्रफल है, ये जो लेंथ है, ये धीरे धीरे घटती चली जाती है। तो जैसे जैसे घटती चली जाएगी तो रक्त का दाब बढ़ जाएगा। तो सही जवाब क्या होगा? Option number one, it increases, ये बढ़ जाता है। सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। ठीक है, बहुत सही। अगला सवाल चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। किसी एक समान व्यक्ति का रक्त पीएच कैसा होता है? छह से साढ़े छह के बीच, सात दशमलव दो से सात दशमलव चार के बीच, एक दशमलव पांच से दो दशमलव पांच के बीच, या इनमें से कोई भी बयान इसका सही नहीं है। जल्दी से बताएंगे। Priya Singh, Prabhat Kumar, Amrita Kumari, Ritika James, Dark Hunter, Neetu Upadhyay, Narayanan, Dipendra, Ashok, Gautam Kumar, Sapna. अगर सेशन पसंद आए तो लाइक और शेयर करने में कोई कमी नहीं रखेंगे। आज सारी पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन के थ्रू आपको मैं पूरा साइंस पढ़ाने वाला हूं। तो किसी एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच क्या होगा? ए बी सी या D, six to six point five, seven point two to seven point four, one point five to two point five, तो एच सी एल का पीएच होता है। छह दशमलव आठ हमारे लार का पीएच होता है। इनमें से कोई भी बयान सही नहीं है, ऐसा तो हो नहीं सकता। Seven point two to seven point four is the right answer. तो सही जवाब इसका क्या है? ऑप्शन नंबर बी है। अगला सवाल, अगला सवाल है, जब मानव रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आ जाती है, मतलब जब ह्यूमन ब्लड में ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन कम हो जाती है, तो श्वसन की गति पर क्या उसका प्रभाव पड़ता है? जल्दी से बताएंगे कि जब जब मानव रक्त में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो श्वसन के दर पे उसका क्या प्रभाव होता है। अब जैसे जैसे देखिए, ये आपकी श्वसन नली है, ये क्या है? ट्रैकिया है, श्वसन नली है। तो ट्रैकिया यानी श्वसन नली के माध्यम से ही ऑक्सीजन ऐसे फेफड़ों में प्रवेश करता है, ऑक्सीजन ऐसे फेफड़ों में प्रवेश करता है। तो जब फेफड़ों में ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन घट जाएगा, फेफड़ों में जब ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन यानी सांद्रण घट जाएगा, तो उस दौरान रेट ऑफ ब्रीदिंग यानी श्वसन का दर बढ़ जाता है, ताकि और ज्यादा मात्रा में ऑक्सीजन को वो क्या कर पाए, खींच पाए। तो सही जवाब क्या होगा? Option number A will be the right answer, it intensifies. काम हो जाती नहीं, यहां पे कम हो जाती है होगा, मतलब decreases, gets the job done नहीं, यहां पे डिक्रीजेस होना चाहिए। तो लेकिन इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर वन इंक्रीजेस यानी इंटेंसिफाइज, बढ़ जाती है, क्योंकि ऑक्सीजन की आपूर्ति करनी है ना। अगला सवाल, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर चार की ओर बढ़ेंगे।
कि मानव भ्रूण जब माता गर्भ में बच्चे को रखती है तो तीसरे महीने में, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जो बच्चे का रूप होता है वो एग्जैक्टली ऐसा होता है जैसे आप तस्वीर में देख पा रहे हैं। तो कहता है मानव भ्रूण का हृदय कब स्पंदन करने लगता है, किस वक्त उसमें बीटिंग स्टार्ट हो जाती है? तीसरे सप्ताह में, थर्ड वीक में, प्रथम सप्ताह यानी पहले हफ्ते में, चतुर्थ सप्ताह यानी फोर्थ वीक में, या फिर छठे सप्ताह में। इसका सही जवाब देखिए ऑप्शन नंबर डी होगा। इसकी वजह यह है कि फाइव या फाइव पॉइंट हाफ मतलब पांच हफ्ते या साढ़े पांच हफ्ते का जब भ्रूण हो जाता है तब उसमें हृदय स्पंदन स्टार्ट होती है। तो फिफ्थ से सिक्स्थ वीक के बीच में, फिफ्थ से सिक्स्थ वीक के बीच में, in between, in between fifth and sixth week, पांचवें और छठे सप्ताह के बीच में हृदय स्पंदन यानी beating of heart start. So correct option will be option number fourth, ठीक है ना। अगर पांचवा देता तो सर क्या पांचवा मारते? बिल्कुल। अगर पांचवा हफ्ता देता तो आप पांचवा हफ्ता देते। अगर आपसे पूछता कि आईब्रोज, बाल का आ जाना, सारे ऑर्गन्स का गठन हो जाना, हृदय का स्पंदन करना, हाथ पैर दिखने लगना, ये कौन से हफ्ते में होता है, तो आप बताओगे चरतियां बारह यानी ट्वेल्व मंथ्स में, तीन महीने जब हो जाते हैं, फर्स्ट ट्राइमेस्टर हो जाता है, तब ऐसा देखने को मिलता है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है मानव मस्तिष्क के कौन से भाग से उल्टी और खांसने की क्रिया संपन्न होती है? मतलब from which part of the human brain does vomiting and coughing takes place? प्रमस्तिष्क, फोर ब्रेन जिसे हम सेरिब्रम के नाम से भी जानते हैं, अनुमस्तिष्क मतलब पीछे की तरफ, तो अनुमस्तिष्क में हम सेरिबेलम मानते हैं, हाइंड ब्रेन का हिस्सा है। मेड्यूला ओब्लोंगाटा जो कि आप यहां देख पा रहे हो, ये मेड्यूला ओब्लोंगाटा है और ये पोन्स वेरियोली कहलाती है। सेरिबेलम आप यहां देख सकते हैं और प्रमस्तिष्क आप यहां देख सकते हैं। तो इनमें से वो कौन सा हिस्सा है मस्तिष्क का, इनमें से वो कौन सा हिस्सा है जो आपके उल्टी और खांसने की क्रिया को संबोधित करती है? तो याद रखना मस्तिष्क का ये वाला जो हिस्सा है जिसे हम मेड्यूला ओब्लोंगाटा कहते हैं, ये सिर्फ खांसना ही नहीं, ये सिर्फ खांसना ही नहीं, खांसने से लेके छींकने तक, खांसने से लेके छींकने तक, निगलने तक की, निगलने तक की पद्धति को, उल्टी करने की पद्धति को, लार निकालने की पद्धति को, लार निकालने की पद्धति को, निकालने की पद्धति को, इन सबको कंट्रोल करती है। तो उल्टी करना हो, सलाइवेशन हो, वॉमिटिंग हो, कफिंग हो, स्नीजिंग हो, है ना, ये सारी गार्गलिंग हो, ये सारी चीजें कंट्रोल होती है किससे? मेड्यूला ओब्लोंगाटा से। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी three will be the right answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर छठे की तरफ चलते हैं। निषेचन की क्रिया कहां संपन्न होती है? निषेचन को हम अंग्रेजी में फर्टिलाइजेशन कहते हैं। निषेचन को हम अंग्रेजी में फर्टिलाइजेशन कहते हैं। कहता है ओविडक्ट यानी डिंब वाहिनी में, यूटेरस यानी गर्भाशय में, ओवरी यानी डिंबाशय में, या फिर वजाइना जो प्रवेश द्वार होता है। तो मानव महिला महिला का अगर मैं पूरा ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम बना के दिखाऊं तो वो कैसा है देखिएगा। कोशिश करिएगा समझने के लिए, क्योंकि बहुत ही छोटी सी जगह मिल रही है, तो थोड़े से छोटे से ही जगह में मैं कोशिश करूंगा कि आपको अच्छे से दिखा पाऊं। तो ये आपकी महिला की गर्भाशय है, ठीक है, ये गर्भाशय है, ठीक है। यहां होता है वजाइना, यहां होता है वजाइना, ठीक है ना, ये वजाइनल ओरिफाइस है। तो ये हो गया आपका वजाइना, ठीक है। और यूटरस हो गया ये पूरा, ये जो गर्भाशय है इसे हम यूटरस कहते हैं। ओविडक्ट किसे कहते हैं? तो ओविडक्ट इस फलोपियन ट्यूब को कहा जाता है। और ओवरी क्या है, डिंबाशय कहाँ है? तो डिंबाशय देखिए यहां होती है। ये आपकी दाहिनी डिंबाशय होगी, ये बाईं डिंबाशय, और ये जो है एक लिगामेंट से जुड़ी हुई होती है, एक लिगामेंट से यूं जुड़ी हुई होती है। तो कहता है निषेचन कहां होता है? निषेचन डिंबाशय में होती है क्या? निषेचन ओविडक्ट यानी डिंबवाहिनी में होती है क्या? या यूट्रस यानी इस गर्भाशय में होती है क्या? या फिर वजाइना में होती है क्या? तो देखिए निषेचन कहां होता, तो यहां से डिंब निकल के, यहां से डिंब निकल के कहां आता है? डिंब यहां से निकल के यहां पहुंचता है। और स्पर्म यानी शुक्राणु जो है वो यहां से संभोग यानी सेक्स के बाद ये शुक्राणु अंदर ट्रैवल करते करते या तो बाईं तरफ जाएंगे या तो दाहिने तरफ जाएंगे। तो जैसे समझ लो दाहिने तरफ गए तो यहां से ये डिंब चलती है और यहां से ये शुक्राणु, तो इस पोजीशन पे, इस पोजीशन पे, इस पोजीशन पे इनका निषेचन होता है। तो अगर इस पोजीशन पे इनका निषेचन यानी फर्टिलाइजेशन हो रहा है तो चाहे ये ये वाली नलिका हो या ये वाली नलिका हो, इन दोनों को हम क्या कहते हैं? ओविडक्ट यानी फलोपियन ट्यूब। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number A will be the right answer. बहुत सही जवाब जिन लोगों ने बी सी डी दिया है बेटा, उनका जवाब इसलिए गलत है क्योंकि यूटेरस तो आपका पूरा एरिया है जहां पे वो बच्चा यानी भ्रूण बड़ा हो, बड़ा होगा। वजाइना वो एरिया है जहां से संभोग होती है और ओवरी वहां जहां डिंब निर्माण होता है। तो सही जवाब इसका डिंब वाहिनी होगा। और एग्जैक्ट अगर पोजीशन पूछे तो याद रखना उस पोजीशन का नाम है एम्प्यूला इस्थमस जंक्शन। एम्प्यूला और इस्थमस का ये जंक्शन है जहां पे निषेचन होती है। वैसे अगर आपको जीडी में पूछेगा तो डायरेक्ट आपसे डिंबवाहिनी के बारे में पूछेगा, क्योंकि डिंबवाहिनी का हिस्सा है एम्प्यूला और इस्थमस, क्योंकि इसे हम कहते हैं एम्प्यूला, जो फूला वो एम्प्यूला, ठीक है, और इस जग, जगह को कहते हैं इस्थमस। तो ठीक इन दोनों के बीच में होता है, इसलिए हम कहते हैं एम्प्यूला इस्थमस जंक्शन। और ये एम्प्यूला इस्थमस जंक्शन होता कहां है? तो डिंबवाहिनी यानी फलोपियन ट्यूब में होता है। अगला सवाल चलते हैं क्वेश्चन नंबर सातवां। एक ग्लास पानी पीने से कितनी कैलोरी प्राप्त होती है? तो अगर आप एक ग्लास पानी पीते हो, एक ग्लास पानी पीते हो तो सवाल यह है कि पानी गर्म है या ठंडा, नॉर्मल है कि चिल्ड। तो अगर पानी नॉर्मल होती है अगर पानी नॉर्मल होती है, और यहाँ पे नॉर्मल पानी के बारे में ही पूछा है, तो आपको मिलेगी जीरो कैलोरी, कोई कुछ नहीं बर्न होगा। लेकिन <clears throat> लेकिन अगर आप एक <clears throat> cold water यानी ठंडे पानी का एक ग्लास पीते हैं तो ज्यादा से ज्यादा आप आठ कैलोरी बर्न करते हो, एट कैलोरी, आठ कैलोरी आप बर्न करते हो। तो अगर आप ठंडी पानी पिएंगे तो एट कैलोरी बर्न करेंगे, अगर नॉर्मल पानी पीते हैं तो आप जीरो कैलोरी बर्न करते हैं, because water is a polar solvent. सही जवाब इसका ऑप्शन नंबर सी होगा। इसका पीएच क्या होता है? सात होता है। अगला सवाल, मानव वृक्क अश्मरी में, यानी रीनल कैप्सूल की बात की जा रही है, मानव वृक्क अश्मरी में पाया जाने वाला रासायनिक यौगिक कौन सा है? मतलब अगर किडनी स्टोन आपको हो जा रही है, किडनी स्टोन हो जा रही है आपको, आपके वृक्क में पथरी का निर्माण हो जा रहा है, पथरी का निर्माण हो जा रहा है, तो इस पथरी की वजह क्या है? मानव वृक्क में अगर पथरी का निर्माण हो जा रहा है तो इस पथरी की वजह क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट यानी CaCO3 है, या फिर यूरिक अम्ल यानी यूरिक एसिड है, कैल्शियम ऑक्सालेट है, या फिर कैल्शियम सल्फेट CaSO4 है। बताइए क्या होगा सही जवाब? 10 सेकंड से ज्यादा समय ना लीजिए। किडनी स्टोन हो या फिर पित्ताशय की पथरी हो, गॉल ब्लैडर स्टोन हो, दोनों ही कंडीशन में ध्यान रखेंगे। क्या होगा जवाब? ए, बी, सी या डी। बेटा PDF इसकी साथ साथ मिल जाती है। अगले दिन आप हमारी जब शो खोलिएगा ना तो शो में जो वीडियो सेक्शन है उसमें आप डिस्क्रिप्शन लिंक में PDF पा लोगे। चलिए क्या होगा? आनंद कुमार जी बिल्कुल सही जवाब आपका। इसका सही जवाब option number C calcium oxalate होता है। कैल्शियम ऑक्सलेट के क्रिस्टल्स का भंडारण जब हो जाए तो उसकी वजह से किडनी स्टोन यानी पथरी का निर्माण होता है। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। कहता है कि वह वाहिका, वह रक्त वाहिका का नाम बताइए जो अमाशय तथा छोटी आंत से यकृत में पोषक युक्त रक्त प्रदान करती है। What is the name of the vessel that carries nutritious blood from the stomach and small intestine to the liver? पोषक युक्त रक्त, पोषक युक्त, पोषक तत्व युक्त रक्त अमाशय और आंतों से यकृत तक पहुंचाने का काम कौन करता है? तो वो होगा यकृति शिरा, मतलब हेपेटिक आर्टरी, बाईं यकृति शिरा यानी लेफ्ट हेपेटिक आर्टरी, दाईं यकृति धमनी यानी राइट हेपेटिक आर्टरी या यकृति प्रवेश द्वार शिरा यानी हेपेटिक पोर्टल वेन। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option number D will be the right answer. Dipankar Das बिल्कुल सही जवाब। यकृति प्रवेश द्वार शिरा वह शिरा है जो अमाशय और आंतों से लेके, अमाशय और आंतों से लेके फिर कहां पहुंचती है? यकृत तक पहुंचती है, जिससे पोषक युक्त रक्त लिवर को मिलता है। फिर उसको जो आगे काम कराना होता है, वेदर it is glycogenolysis, glycogenesis, वो आगे कराता रहता है। अगला सवाल, ईईजी, कभी अगर घर में किसी का ईईजी हुआ होगा या अगर आपका ही कहीं ईईजी हुआ होगा, इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम।
कहते हैं इसे। इसे हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रो एनसीफेलोग्राम, इलेक्ट्रो एनसीफेलोग्राम। तो ईईजी जब होती है तो किससे संबंधित है? वो मस्तिष्क से संबंधित है, हृदय से, कान से या यकृत से? तो मानव सामने बैठा हुआ है, उसकी ईईजी हो रही है, तो आपको क्या लग रहा है ये किससे संबंधित है? तो हम ब्रेन के अल्फा, बीटा, गामा और डेल्टा वेव्स की चेकिंग करती हैं कि किसी भी विकार के वजह से कहीं ये मानसिक मंदता यानी मेंटल रिटार्डेशन से तो सफर नहीं कर रहा। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ब्रेन से संबंधित होगा। A will be the right answer. अगला सवाल, मस्तिष्क तथा मेरु रज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आने से क्या होता है? हम जानते हैं ये ब्रेन है। अब इस ब्रेन के ऊपर तीन लेयर है। सबसे पहले लेयर को हम क्या कहते हैं? सबसे पहले वाले लेयर को हम कहते हैं पाया मैटर। सबसे पहले लेयर को हम कहते हैं पाया मैटर। पाया मैटर के बाद एक लेयर होती है, पाया मैटर के बाद एक लेयर होती है जिसे हम क्या कहते हैं? एरेक्नॉइड मैटर, एरेक्नॉइड मैटर। और सबसे बाहर एक और लेयर होती है जिसे हम क्या कहते हैं? ड्यूरा मैटर, जिसे हम क्या कहते हैं? ड्यूरा मैटर, ठीक है ना। अब ड्यूरा मैटर, पैरा पाया मैटर और एरेक्नॉइड मैटर, इन तीनों सतहों में अगर सूजन आ जाए तो उसे हम क्या कहते हैं? तो इन तीनों लेयर्स को एक साथ कहा जाता है मेनिंजेस। इन तीनों लेयर को हम एक साथ मेनिंजेस कहते हैं। और मस्तिष्क के ऊपर जो सतह है उसमें अगर संक्रमण हो जाए और इसमें सूजन आ जाए तो इसे हम कहते हैं मेनिनगाइटिस। इसे हम क्या कहते हैं? मेनिनगाइटिस। स्क्लेरोसिस चर्म यानी स्किन से रिलेटेड है। पैरालिसिस हमारी अगर तंत्रिका के उत्तक में संवहन यानी कंडक्शन न्यूरल इंपल्स का ढंग से ना हो तो पैरालिसिस हो जाती है। और ल्यूकेमिया तो ब्लड कैंसर होता है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number D will be the right answer. अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। अधिकांश प्राणियों के जीवित पदार्थों का लगभग 80% क्या होता है? तो कल ही हमने बताया था कि सबसे ज्यादा बेटा ऑक्सीजन, फिर होता है हाइड्रोजन, फिर होता है कार्बन और फिर होता है बाकी के तत्व यानी बाकी के एलिमेंट्स। तो सबसे ज्यादा इनमें से क्या पूछ रहा है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, कार्बन और ये बाकी तत्व पूछा ही नहीं। वो आपसे पूछा था कि एक मानव शरीर में वसा ज्यादा होती है, प्रोटीन ज्यादा होता है, कार्बोहाइड्रेट ज्यादा होती है या खनिज? तो बेटा खनिज कम होता है, Protein building material of the body होती है, वसा फैट होता है। लेकिन अधिकांश अगर आप देखोगे शरीर में, अधिकांश अगर आप शरीर में देखोगे तो क्या होता है सबसे ज्यादा? वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट या खनिज? तो फैट जो होती है मर्दों के अपेक्षा महिलाओं में ज्यादा होता है, मर्दों के अपेक्षा महिलाओं में ज्यादा होता है। लेकिन अगर हम शरीर में बात करें तो जितनी भी आप चीजें देख रहे हो बेटा, एक बार लाइक और शेयर जरूर करिए। आप लोग का आज सहारा रहा, आज आप लोगों का साथ रहा। तो जो क्वेश्चंस आए हैं ये वही क्वेश्चंस हैं जो SSC GD में आपसे आए दिन पूछे जाएंगे और मैं चाहता हूं कि आप सबका जवाब भी यहां पे तेजी से आता रहे। तो बेटा ना ही वसा होगा ना ही प्रोटीन, सही जवाब ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का बिल्कुल सही जवाब है, C carbohydrate is the right answer. हर जगह मानव शरीर के किसी भी हिस्से में देखें तो मेन कंपोनेंट उसमें क्या है, ग्लूकोज है। अगला सवाल चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, घरेलू धूल में ऐसा क्या है जो दमा पीड़ितों को परेशान करते हैं? अब समझ लो सुबह सुबह जब सूर्य की रोशनी रोशनदानों से दिखती है, इसे हम टिंडल इफेक्ट भी कहते हैं, तो रोशनदान से जब ये रोशनी आती है तो टिंडल इफेक्ट के मदद से हमें इस धूल, हवा में धूल के कणों का प्रेजेंस आसानी से दिखता है। तो इसमें ऐसी क्या चीज होती है कि घर में अगर कोई अस्थमा का पेशेंट है, दमा का पेशेंट है, तो उसे दिक्कत होने लगता है। धूल में कार्बनिक कणों से उससे दिक्कत होती है, रसायन में धूल में विद्यमान हो, वो रसायन जो धूल में विद्यमान हो उनसे दिक्कत होती है, या सिर्फ धूल से दिक्कत होती है, या धूल की नमी जो मॉइस्चर उसमें होती है उसके वजह से। देखो नमी होगा तब तो दिक्कत नहीं होगी, और ना ही रसायन कुछ ऐसा मिला होता है जिससे दिक्कत होता है अस्थमा में। अस्थमा में जनरली सर ग्रुप डी की क्लासेस कब होती है? बेटा ग्रुप डी, एनटीपीसी, SSC GD लगभग जो लेवल है वो लगभग सेम है। अभी जो तैयारी चल रही है रोजाना आप उसको ज्वाइन करिए ना, सबसे बेहतर आपको यहाँ पे हिसाब किताब मिलेगा। तो घरेलू धूल में ऐसा क्या है? तो बेटा धूल में कार्बनिक कण या सिर्फ धूल? धूल में कार्बनिक कण या धूल, तो बिल्कुल सही जवाब, जो कार्बनिक कण होते हैं, जो ऑर्गेनिक मैटर होता है, वही जब हमारे फेफड़ों के आ, ये ग्रास नली, ग्रास नली कह रहा हूं, श्वसन नली के थ्रू हमारे फेफड़ों तक पहुंचती है तो उसमें स्पाज्म यानी ऐठन क्रिएट कर देती है। और अगर किसी को, अगर आप ये समझ लो कि ट्यूबरक्यूलोसिस जैसी बीमारी है, टीबी भी है, तो उसमें तो और ज्यादा परेशान करेगा। क्यों? क्योंकि उस समय पहले से ही माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्यूलोसिस उसमें ट्यूबरक्यूलिन नामक जहर छोड़ चुका होगा। तो सही जवाब option number A is the right answer. अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक मानव शरीर में संग्रहित नहीं रहता? Which of the following compounds is not stored in human body? हमारे शरीर में कौन सी संग्रहित नहीं रहती? वसा, टोकोफेरॉल, ग्लाइकोजन या अमाइनो एसिड्स। बेटा हमारे शरीर में, हमारे शरीर में ग्लाइकोजन, प्रोटीन हमारी शरीर बनाती है, मसल्स बनाती है, तो अमीनो अम्ल तो होगा, तो ये तो गलत जवाब हो जाएगा। ग्लाइकोजन संग्रहित ग्लूकोज है तो ये भी नहीं होगा। वसा हमारे शरीर में जरूरी ही है, लेकिन टोकोफेरॉल जो है वो संग्रहित नहीं होती, जब जरूरत होती है तो हम उसे डिफरेंट सोर्सेज से लेना पड़ता है। तो ना ही इसका सही जवाब ए होगा, ना बी होगा, ना सी होगा, सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। क्या नहीं पूछा है तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी टोकोफेरॉल होगा। इससे हम जो इसके सोर्सेज हैं, जो इसके स्रोत हैं, उससे हम इसे प्राप्त करते हैं। एक बार सेशन को लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा बच्चों। निम्नलिखित में से कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में मानव हड्डियों में पाया जाता है? कैल्शियम कार्बोनेट पाया जाता है, कैल्शियम क्लोराइड पाया जाता है CaCl2 या फिर CaCO3 या फिर कैल्शियम फॉस्फेट CaP, PO4 या फिर सोडियम क्लोराइड NaCl। बताइए क्या पाया जाता है सबसे ज्यादा? CaCO3 पाया जाता है हड्डियों में, मैग्नीशियम क्लोराइड MgCl2 पाया जाता है, या फिर कैल्शियम फॉस्फेट Ca3PO4 पाया जाता है, Ca3PO4 whole twice पाया जाता है, या फिर सोडियम क्लोराइड NaCl पाया जाता है। तो बेटा हमारी हड्डी हो या हमारे दांत हो, दोनों किससे बने हुए हैं? कैल्शियम और फॉस्फेट से। तो सही जवाब क्या होगा? Option number C will be the right answer, calcium plus phosphate, calcium plus phosphate. तो correct option is option number C, है ना। सवालों के जवाब को चेक करते चलना है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 16, मानव शरीर में सर्वाधिक प्रचुरता में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? सोडियम है, लोहा है, ऑक्सीजन है या आयोडीन है? मानव शरीर में सर्वाधिक प्रचुरता में पाया जाने वाला तत्व क्या है? तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि हमारे शरीर का 80% जल है और जल ऑक्सीजन और हाइड्रोजन से मिलकर बनता है। तो सबसे ज्यादा ऑक्सीजन, फिर हाइड्रोजन, फिर कार्बन और फिर बाकी के एलिमेंट्स जो कि कम कम प्रतिशतता में मौजूद हैं। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number C will be the right answer, option number C will be the right answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 17 क्या कहता है देखते हैं। बेटा सेशन को लाइक शेयर करने में कोई कमी ना रखिए। देखिए आप सबके लिए कितनी मेहनत की जाती है कि क्वेश्चन को देख के आप उसके होने वाले जवाब को एकदम समझ जाएं। जल्दी से एक बार सेशन को शेयर करेंगे भाई, एक लाइक तो बनता है ना बच्चों। रोजाना आप सबसे प्रॉमिस करता हूं और प्रॉमिस करने के बाद हाजिर भी होता हूं। हाजिर होने के बाद जितनी जान मैं इस सेशन में डाल सकता हूं उतना जान मैं डालने की कोशिश भी करता हूं। तो बेटा आप सबका साथ रहेगा तो जरूर हर एक सवालों पर हमारी पकड़ होगी। मानव शरीर में क्रोमोसोम यानी गुणसूत्र की संख्या कितनी है? क्रोमोसोम को हिंदी में हम गुणसूत्र कहते हैं। तो मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? 23, 46, 15 या 19। तो कितने जोड़े नहीं पूछा है। तो मानव शरीर में 23 पेयर क्रोमोसोम्स होते हैं, 23 जोड़े गुणसूत्र होते हैं। तो 23 जोड़े मतलब 46, कुल संख्या कितनी होगी? 46 होगी, ना कि 23 होगी। तो सही जवाब क्या होगा? Option number B will be the right answer. बहुत सही जवाब। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ चलते हैं। 18वां सवाल क्या कहता है? 18वां सवाल है कि लंबे समय तक उपवास रखने पर सर्वाधिक मार किस अंग पर पड़ती है? अगर समझ लो घर में कोई नवरात्र ही कर रहा है या फिर किसी ने ऐसा कोई घर में होता है ना काफी लोग, मतलब कि ये काम हो जाएगा तो हम फलाना व्रत करेंगे, ये काम हो जाएगा तो हम ढिमकाना व्रत करेंगे, मतलब भाई हमारे मतलब इंडिया में ये प्रचलन है। अधिकतर हमारे घरों की महिलाएं छोटी छोटी बातों पर बड़ी बड़ी व्रतों की मांग ये सब कर देती हैं भगवान से कि भगवान आप ये कर देना, हम सब भी आप भी करते हैं। तो उस दौरान अगर आप ऐसा करते हैं तो वो इफेक्ट, वो प्रभाव किस मानव तंत्र के हिस्से पर पड़ेगी? आंत पर पड़ेगी, हृदय पर पड़ेगी, फेफड़े पर पड़ेगी या गुर्दे पर पड़ेगी? आपसे चार चीजें पूछा है।
गट पे, हार्ट पे, लंग्स पे या किडनी पे, किस पे सबसे ज्यादा आघात होगा? तो मैक्सिमम का जवाब आया है सर ए ए ए, आंत पर, आंत पर, आंत पर। अगर बहुत ज्यादा देर तक आप खाना नहीं खाए तो ना ही हृदय पर कोई फर्क पड़ने वाला है जल्दी, ना फेफड़े पर और ना ही गुर्दे पर, हार्ट, लंग और किडनी पर, लेकिन आंतों में अल्सर हो जाएंगे। क्या हो जाएगा? अल्सर होने की संभावना बढ़ जाएगी, अल्सर होने की और लाल लाल छाले पड़ने की संभावना बढ़ जाती है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 19, बहुत सही बेटा, आप सारे लोग एकदम ताबड़तोड़ जवाब दे रहे हैं। अंकित राज, रनु, नीलम, रोहित कुमार, रितिका, वीर प्रताप, सोनिया, अर्शिया, मतलब काफी नाम आ रहे हैं लेकिन मैं ले नहीं पा रहा हूं, लेकिन आप सब बने रहिए, मैं आप सबके कमेंट्स को देख रहा हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। बीमारी जिसमें उच्च मात्रा में रक्त में यूरिक अम्ल प्रधान रूप में पाया जाता है उसे हम गठिया कहते हैं, आर्थराइटिस कहते हैं, हेपेटाइटिस कहते हैं या हृदयघात कहते हैं। देखो यहां पे आप देख रहे हो ना, यहां पे जोड़ के बीच मतलब गांठों के बीच क्या जम रहा है? यूरिक एसिड जम रही है। तो यूरिक अम्ल जब जम जाती है तो वो उस गांठ को सुजा देती है और फिर उस गांठ को हिलने डुलने से मदद, हिलने डुलने नहीं देती। मतलब अगर ये इसमें, ये अगर दो बार मुड़ रही है मतलब यहां तीन हड्डी है, तो इसके बीच अगर यूरिक अम्ल जम जाए तो ये गांठ मजबूत हो जाएगी, सॉलिड हो जाएगी, तो ये फिर हिल डुल नहीं पाएगी। तो अगर ये हिल डुल नहीं पाएगी मतलब इसमें क्या हो गया? गाउट हो गया। ठीक है, कहता है कि वह बीमारी जिसमें उच्च मात्रा में रक्त में यूरिक अम्ल प्रधान रूप में पाया जाता है वो गठिया है, आर्थराइटिस है, हेपेटाइटिस है या हृदयघात है। तो देखो हार्ट अटैक में तो ऐसी कोई सीन नहीं होती, ना ही यकृत के सूजन में ऐसा कुछ होने वाला। और फिर पूछा है क्या, गठिया और आर्थराइटिस। तो देखो यहां गठिया के लिए गाउट लिखना था, यहां गठिया के लिए गाउट लिखना था, गाउट लिखना था, और दूसरा आर्थराइटिस। तो आर्थराइटिस जोड़ों के सूजन को कहा जाता है, लेकिन गठिया तब कहते हैं जब उस सूजन में यूरिक अम्ल क्रिस्टल्स भी एकत्रित हो जाएं, यूरिक अम्ल की मात्रा उस जोड़ पर बढ़ जाए। तो सही जवाब option number A will be the right answer, गठिया इसका सही जवाब है। अब इसी में एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर भी है, उसके बारे में बताना चाहूंगा कि जब इसके अंदर कुछ ऐसे सब्सटेंसेस का निर्माण हो जाए, पदार्थों का निर्माण हो जाए जिसमें अब घुटना हिलेगा ही नहीं, अगर समझ लो घुटने वाले जगह में हो जाए, उसे हम कहते हैं rheumatoid arthritis. Auto immune disease है, जब हमारे शरीर की प्रतिरोधात्मक शक्ति हमारे अपने और दूसरे के बीच विभेद प्रस्तुत नहीं कर पाती, उस दौरान ऐसी बीमारी होती है रूमेटॉइड आर्थराइटिस, जिसमें पैनस का निर्माण हो जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल, बीएमडी यानी बोन मिनरल डेंट, अरे इसे तो बताना नहीं था मुझे क्योंकि फुल फॉर्म ही पूछा है। तो बताइए बीएमडी परीक्षण का पूर्ण रूप क्या है? Bone mineral density, bone marrow density, bone marrow deficiency या बोन मैरो डिफरेंशिएशन। बताइए क्या होगा सही जवाब? Which of which what is the full form of BMD test? हमसे गलती हो गई, लेकिन देखते हैं अभी भी कितने लोग सही जवाब देते हैं।
जल्दी बताइए क्या होगा सही जवाब। बेटा हर हर महादेव का नाम लेके आज 2000 बच्चे तो कम से कम लाइव चाहिए। यार आप लोगों का साथ रहेगा तभी तो 2-3 हजार बच्चे जब साथ रहेंगे तो हमें भी मजा आएगा कि चलो आज अमित से कम से कम 2000 बच्चे कुछ सीख रहे हैं। कल को वो 3000 हो जाए, 4000 हो जाए, 5000 हो जाए, 10000 हो जाए, लाख हो जाए, इससे बड़ी खुशी और क्या होगी किसी भी एक शिक्षक के लिए कि ज्यादा से ज्यादा ज्ञान हम लाखों लोगों तक पहुंचा रहे हैं। और माध्यम कौन होंगे बच्चों? आप होंगे। आपकी एक लाइक और एक शेयर मुझे हजारों और लाखों तक पहुंचा सकती है। तो अगर आपको लगता है कि हाँ ये बंदा खड़ा होके हमारे लिए ही रात के 10 से 11 खड़ा होता है और एक-एक विज्ञान के प्रश्नों को सॉल्व कराता है, तो आपका एक लाइक कल के दिन में हमें और ज्यादा लोगों तक अपने ज्ञान को पहुंचाने में समर्थवान बनाएगा। तो इसकी सही जवाब होगी option number A, bone mineral density testing बोलते हैं। और यह तब होता है जब अस्थि शिशुरता हो जाती, ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता, जनरली हड्डियों में क्रैक्स होने की संभावना बढ़ जाती है, इसमें छेद हो जाते हैं। और ये महिलाओं में प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन की कमी के वजह से हो जाती है, मर्दों में कैल्शियम और फॉस्फेट की कमी के वजह से हो जाती है। उसी दौरान इस टेस्टिंग को कराना पड़ता है जिसे हम कहते हैं बोन मिनरल डेंसिटी टेस्टिंग, की मतलब हड्डी के अंदर खनिज की मात्रा कितनी बच रही है या कितनी की कमी हो गई है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला सवाल है, बीएमडी परीक्षण किया जाता है अस्थि शिशुरता हेतु, गठिया हेतु, अस्थि मलैया हेतु, मतलब बोन मैरो की जांच करने के लिए, या उपरोक्त में से कोई नहीं। अभी जस्ट मैंने समझाते हुए बताया, तो जिन लोगों ने मेरे समझाए हुए बातों को समझा होगा तो ऑब्वियस सी बात है इस सवाल का भी जवाब जल्दी से दे देंगे। बताइए क्या होगा। प्रियांशी, नीलम, महेश, हिमांशु, गुड्डू, मोहित, गुलशन, प्रिया तोमर, रोहित यादव, हिमांशु कुमार, कविता वर्मा, मोहित वर्मा, रोहित कुमार, हिमांशु, गुड्डू, वीर जाट, दीपा पांडे, नित्या शुक्ला, अजय यादव, रोहित यादव, हिमांशु कुमार, वीर जाट, राजेश कुमार, मीना, सैड गर्ल, यार सैड नहीं आप हैप्पी हो जाओ, विकास राज, अंकित जी नमस्कार। बताइएगा क्या होगा। तो इसकी वजह क्या है? अस्थि शिशुरता यानी ऑस्टियोपोरोसिस को चेक करने के लिए हम बीएमडी टेस्टिंग करते हैं। सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। बच्चों एक बार लाइक एंड शेयर जरूर करना है ना, जल्दी से इसे 2000 के आंकड़े तक पहुंचाना है। अगला सवाल, अल्कोहल के निर्विशन, मतलब निर्विशन का मतलब होता है न्यूट्रलाइजेशन, मतलब उदासीन बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तंत्र उत्तरदायी है? Which organ is responsible for neutralisation of what? Neutralisation of alcohol. अगर आप दारू पीते हो, आज शाम का आपको मन हुआ कि यार आज हम जाके बियर पियेंगे, अल्कोहल पियेंगे, विस्की, वोडका, गिन, ब्रांडी, टकीला, जो भी मन है मैंने पिया, जैसे ही मैंने पिया तो हमारे शरीर में ऐसा कौन सा अंग है जो सबसे पहले उस मदिरा का पान करेगा और फिर उसको डिटॉक्सिफाई, यानी उसके अंदर जो विषाक्तता है, उसके अंदर जो आ, मादकपन है, उसकी कमी, उस, आ, उसमें कमी लाएगा। तो याद रखिएगा यकृत की दो पालियां होती हैं, ये लेफ्ट लोब कहलाता है, ये राइट लोब कहलाता है, और दोनों पालियों में जो कोशिकाएं हैं जिन्हें हेपेटोसाइट्स कहते हैं, इनका काम ही है अम्ल की अम्लता को कम करना। तो वो यकृत होगा जो आके काम करने वाला है। तो पिक्चर सामने था तो ऑप्शंस भी सामने थे और आंसर भी सामने थे। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। बहुत सही बेटा, सबका नाम लेना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन अनुराग ठाकुर, राज सिंघानिया, दीपा पांडे, अभय कुमार, योगेंद्र यादव जी, सब सब आप लाइन से बस शेयर करते चलिए। आप हमारे साथ, हमारे दिलों में, हमारे जान है, आप बसते हैं सारे लोग। जल्दी बताइए। अगला सवाल, भारत में जन्मे प्रत्येक 200 शिशुओं में से अतिसार से मर जाता है, जिसका कारण है। In every 200 babies born in India dies of diarrhoea. हर 200 में से एक बच्चा डायरिया के कारण मर जाता है, due to rota virus, bacteria, amoeba या फंगस। बताइएगा क्या होगा, जल्दी से बताइएगा क्या होगा। किस बीमारी से हर 200 में से एक बच्चा डायरिया के वजह से मरता है, जिसका कारण है रोटा वायरस, जीवाणु, अमीबा या कवक। वो कौन सा ऑर्गेनिज्म है जिसके वजह से एक छोटे नवजात शिशु को अतिसार यानी डायरिया की बीमारी होती है और हर 200 पैदा होने वाले बच्चों में एक मर जाता है? What should be the correct answer? B आ रहा है जवाब, बी, जीवाणु, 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 जीवाणु। और बिल्कुल जीवाणु जिसका नाम शिगेला डिसेंट्री है, वही डिसेंट्री यानी लूज मोशन का कारण बनता है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। यहां सामने जो दिख रहा है वो रोटा वायरस है, जो सामने आपको दिख रहा है वो रोटा वायरस है। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। बैक्टीरियल कंटामिनेशन की वजह से हर 200 में से एक बच्चा मरता है, क्योंकि बैक्टीरिया जिससे डायरिया होता है उसका नाम है शिगेला डिसेंट्री। लिख देता हूं, नोट कर लेना, S H I G E L L A, Shigella dysenteriae, D Y S D E Y S E N T R I A E, Shigella dysenteriae. अगला सवाल, अस्थि निर्माण हेतु, अस्थि निर्माण हेतु मतलब इस शरीर में से मांसपेशी और चर्बी और कार्बोहाइड्रेट निकाल दिया जाए तो ठीक मैं भी ऐसा ही दिखूंगा, आप भी ऐसे ही दिखेंगे, इस हड्डी का एक सेक्शन वैसा ही दिखेगा, समझिएगा। तो हमारे आप में किसी में कोई अंतर नहीं है। सवाल है इसके ऊपर की संरचना यानी मॉर्फोलॉजी का। हाँ जी, अस्थि निर्माण हेतु निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होती है? लोहे और कैल्शियम की, सोडियम पोटेशियम की, सोडियम कैल्शियम की या कैल्शियम और फास्फोरस की। जल्दी से बताएंगे और सेशन को शेयर करेंगे बच्चों। अगर आप सब साथ नहीं दोगे तो कौन देगा बच्चों? एक गुरु और शिष्य का यही तो नाता होता है, साथ चलने का, विकास करने का। बताइए क्या होगा सही जवाब? तो bone is made up of calcium plus phosphate, तो सही जवाब option number D will be the right answer. एकदम तेजी से ताबड़तोड़ जवाब देते चलेंगे, शेयर करते चलेंगे, ठीक है ना। अगला सवाल, पेस सेटर निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो हम जानते हैं कि हमारे शरीर में एक होता है इस जगह पे पेस मेकर और ठीक इस जगह पे होती है पेस सेटर। तो पेस मेकर को हम लोग कहते हैं साइनो एट्रियल नोड। पेस मेकर को हम क्या कहते हैं? Sino atrial node. और जो इस पेस को, इस न्यूरल इंपल्स को बनाए रखता है, इसे हम कहते हैं पेस सेटर और उसका नाम है atrioventricular node. Atrio ventricular node, atrioventricular node. अब होता क्या है, देखिए यहां से इंपल्स चलता यहां तक पहुंचता, यहां से यहां तक चलता, यहां से यहां तक चलता। इसका काम है मेंटेन करने का, तो ये यहां से यहां तक पहुंचाएगा, यहां से वापस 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 यहां तक पहुंचाएगा, और इसका काम है यहां से यहां तक पहुंचाना। तो इंपल्स का जो डायरेक्शन होता है साइनोएट्रियल नोड से एवी नोड तक होता है और एवी नोड से एसए नोड तक वापस पहुंचाना इस पेस सेटर का काम होता है, स्पेस सेटर का काम होता है। अब इसके बाद और भी लोग होते हैं जिसे हम Purkinje fibres, bundle of His के नाम से जानते हैं, जो इस कार्डियक इंपल्स को हृदय के हर एक सेक्शन तक पहुंचाते हैं। तो सही जवाब इसका क्या होगा? Option number A, B, C या डी। पूछा है पेस सेटर निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो पेस मेकर साइनोएट्रियल नोड है, पेस सेटर एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड है, मतलब AV node will be the right answer. सबसे सही जवाब option number A will be the right answer. अगला सवाल, मानव शरीर में सबसे मजबूत पेशियां कहां होती हैं? जंघाओं में, जबड़ों में, गर्दन में या हाथ में? हैंड्स में, हाथों में। बताइए क्या होगा? हाथों में। बताइए कहां होगा सबसे ज्यादा मजबूत पेशियां? हमारे शरीर में हर जगह पेशी आपको दिख रही है, लेकिन सबसे मजबूत पेशी आपको कहां दिख रही है? जंघाओं में, जबड़ों में, गर्दन में या हाथों में? तो ना ही हाथ की मजबूत होती है, ना ही जंघाओं की मजबूत होती है और ना ही गर्दन की मजबूत होती है। अगर मजबूत होती है तो जबड़ों की होती है। Jaw muscles are the strongest muscles of our human body. मानव शरीर में अगर कोई सबसे मजबूत पेशी की बात करे, सबसे मजबूत पेशी की बात करें तो याद रखिएगा वो जबड़ों की पेशियां होती हैं। ठीक है, ध्यान रहेगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 27 क्या कहता है? तो पिछले सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ध्यान रखना। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 27, जब शरीर में निर्जलीकरण होता है, निर्जलीकरण मतलब शरीर से पानी का निकल जाना, तो जब शरीर में निर्जलीकरण होता है तो पदार्थों, पदार्थ जो सामान्य रूप से लुप्त हो जाता है वह क्या है? When the body is dehydrated, when the body is dehydrated, the substance that normally gets lost is calcium phosphate, चीनी, सोडियम क्लोराइड और पोटेशियम क्लोराइड। तो व्हेनेवर, जब भी बॉडी से पानी निकलेगा तो आपके बॉडी से इलेक्ट्रोलाइट्स का हनन होता है। किसका हनन होता है? इलेक्ट्रोलाइट्स का हनन होता है। ये इलेक्ट्रोलाइट्स कहां पाए जाते हैं सर? बेटा आपके शरीर का जो टिश्यू फ्लूइड है, जो उत्तक द्रव्य है, उसमें यह पाया जाता है।
आप अगर ओआरएस का एक पैकेट उठाते हैं और उसके सारे सेक्शंस को देखते हो ना, तो उसके अंदर सोडियम, पोटेशियम, क्लोरीन, ये सारी चीजें आपको मिलेंगी। और जब जब आपको सलाइन चढ़ाया जाता है तो वो भी क्या होता है, सोडियम क्लोराइड ही होती है। तो जब जब शरीर से पानी निकला, ध्यान रखिएगा, सोडियम और क्लोरीन यानी क्लोराइड का हनन होता है। सही जवाब option number C will be the right answer. बेटा शुगर नहीं कम होता, it is sodium chloride NaCl, तभी NaCl ही चढ़ाया जाता है, यानी सोडियम क्लोराइड हम चढ़ाते भी हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 28, हमारे शरीर में अम्लता और क्षारकता, अम्लता और क्षारकता के बीच जो संतुलन बनाए रखती है वह सोडियम है, फास्फोरस है, पोटेशियम है या कैल्शियम है? The body balance between acidity and salinity in our body is maintained by sodium, phosphorus, potassium या कैल्शियम। वो कौन सा तत्व है जो हमारे शरीर में अम्लता और क्षारकता इनके बैलेंस को बनाए रखता है? जल्दी से जवाब देंगे बेटा, 15 सेकंड का समय है, इससे ज्यादा समय मैं नहीं दे रहा आज, जल्दी से बताइएगा। रोहित बीरा, आनंद, सुनैना, रितिका, सीता, दीपा शिवार, सीता कुमारी यादव, चंदन कुमार, अंकित, अजय, किशन, आर्शिया, धनुज, अंजलि, जायकी, यशोदा, प्रिया, आरती, खुशी, सीता, नीलम, किशन, तारा, उदयराज, माही, बुद्धेश्वर, पल्लवी प्रिया, शिवा, सुमन, बुद्धेश्वर, अभि, अजीत, रागिनी, दुर्गेश, केशव, फायर जोन, दीपा, सुमित, राधिका, प्रोफेसर, नीलम अहिरवार। सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर 28 का सही जवाब मैक्सिमम लोगों ने, कोई डी कह रहा है, कोई सी कह रहा है, कोई डी कह रहा है, कोई सी कह रहा है, और सही जवाब इसका ऑप्शन नंबर डी होता है। बेटा सोडियम नहीं, जब भी हमारे शरीर में अम्लता और क्षारकता के बीच कोई संतुलन बताता है, बनाता है, तो वो है calcium. Calcium hydroxide, calcium sulphate, जितने भी आप अल्कलाइन प्रॉपर्टीज आप देखोगे उसमें कैल्शियम का एडिशन होता ही है। तो यही होता है जो अम्लता और क्षारकता का बैलेंस हमारे बॉडी में भी मेंटेन करता है। Correct option option number D होगा। अगला सवाल, एक स्वस्थ मनुष्य में, एक स्वस्थ मनुष्य एक दिन में निम्नलिखित मात्रा में पेशाब करता है, 2.5 लीटर, 1.5 लीटर, 4 लीटर या इनमें से कोई भी बयान सही नहीं है। बताइए एक स्वस्थ मनुष्य एक दिन में कितनी पेशाब करता है? जल्दी से बताइएगा क्या होगा सही जवाब। बेटा सबका नाम ले रहा हूं, खुशी, अंजलि, कोमल, अंजना, नंद, राहुल, प्रोफेसर यति, रुचि यादव, धर्मेंद्र, रोहित, दीपा, जल्दी से बताइए क्या होगा सही जवाब। आप सारे लोग साथ दे रहे हैं, बिल्कुल ऐसे यूं ही बना रहना है और इस बार एग्जामिनेशन क्रैक करके ही छोड़ना है। बताइएगा क्या होगा, एक स्वस्थ मनुष्य एक दिन में निम्नलिखित मात्रा में पेशाब करता है, क्या होगा सही जवाब? ए ए ए, जिन लोगों का कहना है ए, बेटा आपका जवाब गलत है। 1.5 is the right answer. Abhishek Shukla बिल्कुल सही जवाब। सुदीपा हाजरा आपका जवाब बिल्कुल सही है। तो बेटा जितने भी लोग मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता, पंजाब, हरियाणा, बुलंदशहर, यूपी के सारे जिले जहां जहां से जुड़े हो बच्चों, एकदम एक बार सेशन को लाइक और शेयर करेंगे।
जल्दी से सेशन को लाइक और शेयर करते चलेंगे, ठीक है ना। अगला सवाल, अबिंदुता एक बीमारी है आंखों की, कान की, नाक की या गले की। तो अगर एक आंख को, मानव आंख को अगर हम बाहर से देखें तो बाहर से तो हमें बस ये बाहर वाली चीजें दिखती हैं, लेकिन एग्जैक्टली अगर एक आंख को निकाल के स्टडी किया जाए तो आंख जितना आपको दिखता है वो बस इतना ही है, लेकिन बाकी का जो ओरिजिनल वर्जन है वो आप पीछे की तरफ देखते हैं। और ये कुछ हकीकत में हमारी आंख है जो ऐसी दिखती है। और इसमें अबिंदुता की बीमारी मतलब एस्टिग्मेटिज्म की बीमारी किससे संबंधित है? आंखों से, कान, नाक या गले से नहीं। तो इसका तो सही जवाब option number A will be the right answer. तो बेटा मानव शरीर के अलग अलग हिस्सों से आज मैंने सवाल 30 आपके सामने रखा। कैसा लगा सवाल ये बताइएगा, मजा आया ना? अब 30 और सवालों के लिए तैयार हैं, हाँ या ना? 30 सवाल हो गया, हमारे पास अभी समय बच रहा है 20 मिनट। तो अगले 30 सवालों को 20 मिनट में करने के लिए तैयार हैं? चालू किया जाए। कैसा लगा अभी तक के 30 सवाल, कैसे लगे? अब अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं और मामला स्टार्ट किया जाए। समय के साथ अब खेल खेला जाएगा। The animal without urinary bladder is, वह जानवर जिसमें मूत्राशय नहीं होता उसे हम चिड़िया कहते हैं, पुरुष कहते हैं, खरगोश कहते हैं या गाय कहते हैं। जल्दी से बताइए, समय के हिसाब से जवाब देना है, बताइएगा। ए बी सी या डी, जिसमें मूत्राशय नहीं होता। अब समय के साथ खेलेंगे, समय के साथ खेलेंगे, समय के साथ खेलेंगे। और बेटा अब, अब तो बेटा बंगाली भी बोल दो, अरे आमी बांग्ला, उड़िया, पंजाबी, हरियाणा सब किछुई बोलते पारी, हमारा भोजपुरियो बोले आवेला, मैं हिंदी बोल पाता हूं, I can speak very well English, I can even speak Tamil and Malayalam, but that is not the time here. अभी समय उस बात की नहीं है, अभी समय इस बात की है कि हम इस सेशन में अपने सारे सवालों को ढंग से करते चलें और आगे की जिंदगी संवारते चलें। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए, बहुत सही, correct option is option number A. चिड़ियों में, चिड़ियों में मूत्राशय नहीं होता, एक पक्षी में मूत्राशय नहीं होता। और इसी बात में बेटा लाइक और शेयर बढ़ जाना चाहिए, 2000 के नीचे आंकड़ा नहीं रुकेगा, तेजी से चलते चलेंगे। अगला सवाल, और बेटा ये जीडी वाला साइंस है, ये जीडी वाला साइंस है फॉर 100% सिलेक्शन, ध्यान रखिएगा। वह जानवर जो यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करे उसे हम बंदर कहते हैं, लिजर्ड कहते हैं यानी छिपकली, माउस यानी, अम, चूहा कहते हैं या फिर हाथी कहते हैं। The animal that excretes uric acid, monkey, lizard, mouse या एलिफेंट, जल्दी से बताएंगे। तो बेटा स्तनधारी जो होते हैं वो यूरिक अम्ल नहीं, यूरिया उत्सर्जी करते, उत्सर्जन करते हैं, यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। लेकिन जब रेप्टाइल्स यानी सरीसृपों की बात आए या फिर पक्षियों की बात आए तो वो क्या यूरिक अम्ल का सृजन करते हैं। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B will be the right answer, option number B will be the right answer. Time खत्म। तो टाइम खत्म होते ही सरीसृपों की तरफ जवाब आ जाना चाहिए, क्योंकि छिपकली एक सरीसृप है, इसलिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला सवाल, fishes send out their nitrogenous waste as, मछलियां अपनी नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थों को बाहर भेजती हैं अमोनिया के रूप में, यूरिया के रूप में, यूरिक अम्ल के रूप में या पसीने के रूप में, जल्दी बताइए। तो ध्यान रखिएगा इस बात को, समय चल रही है तब तक मैं ज्ञान थोड़ा बांट लूं कि जब जब जलीय जीवों की बात आएगी तो अधिकतर निन्यानवे दशमलव निन्यानवे प्रतिशत जितने भी आपके जलचर प्राणी हैं, एक्वाटिक ऑर्गेनिजम्स या जीव हैं, वो ज्यादातर अमोनोटेलिक होती हैं। तो इसका भी सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मतलब जो अमोनिया का उत्सर्जन करे। बेटा पूरा चमक रहा ना सभी को, तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तुरंत एकदम लाइक और शेयर में कमी नहीं बेटा, एकदम तड़ से लेके जाइए इसको, थोड़ा सा सेशन को शेयर कीजिए। In plants water is carried upwards by, पौधों में जो जल है वो ऊपर की तरफ खींची जाती है फ्लोएम के द्वारा, पैरेन्काइमा यानी मृदोत्तक के द्वारा, स्थूलोत्तक के द्वारा, जाइलम के द्वारा या फिर मेरिस्टम के द्वारा। मेरिस्टम सबसे पहली कोशिकाएं होती हैं पौधों में जिनमें विभाजन की क्षमता होती है। जाइलम क्या होता है? जाइलम और फ्लोएम हमारे संयोजी उत्तक नहीं, हमारी संवहनी उत्तक यानी वैस्कुलर टिश्यूज कहलाती है। तो पौधों में जल किसके द्वारा लेके जाया जाता है मेरे भाई? सही जवाब क्या हो जाएगा बेटा? जल और खनिज का जब भी परिवहन होता है तो जाइलम कराता है, और जब भी कार्बनिक भोजन की बात आ जाएगी तो वहां फ्लोएम आ जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर सी को जाता है। एक एक मुंह से मेरे इस मुखार बिंदु से निकले हुई हर एक बात को ध्यान रखना। कुछ बातें ऐसी भी होगी जो मैं लिख नहीं रहा हूं लेकिन बोल रहा हूं, तो आप नोट करते चलना, क्योंकि यही सारी चीजें होती है जो हमें एग्जाम में सिलेक्शन दिलाती है। जब हमारी भी पढ़ाई की दौर चलती थी तो जब हम अपने फैकल्टीज से पढ़ते थे तो उस समय सिर्फ वही नहीं जो वो बोर्ड पे लिखते थे, बल्कि उनके जुबान से निकली हुई हर एक चीजों को हम बगल में बक्से बना के लिखते रहते थे, क्योंकि मैक्सिमम टाइम में आपके क्वेश्चन के आंसर्स उस डब्बे में लिखे हुए बातों से मिल जाती है। अगला सवाल, ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड यानी भोजन का अनुवाद पौधों में किसके माध्यम से होता है? भोजन के बारे में तो बेटा अभी हमने बताया ना कि जब जब पौधों में जल और खनिज का संवहन कराना होगा तो उस दौरान जिन उत्तकों का सहारा लिया जाता है उस उत्तक का नाम जाइलम है। लेकिन जब जब कार्बनिक भोजन का परिवहन पौधों के शरीर में कराना होता है तो उस दौरान जिसका सहायता लेते हैं वो है फ्लोएम। फ्लोएम के चार घटक होते हैं जिसे हम phloem fibre, phloem parenchyma, sieve tube और कंपेनियन सेल्स यानी सहायक कोशिकाओं के नाम से जानते हैं। बेटा पढ़ना होगा क्योंकि SSC GD है, SSC के अंतर्गत होने वाला एग्जाम है, पढ़ोगे तो पाओगे। वो कहते हैं ना कि खेलोगे कूदोगे होगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब। तो बेटा नवाब बनने का टाइम आ गया है। रोजाना शाम पांच बजे से लेके बारह बजे तक का ये जो समय आप अपने एजुकेशन के लिए दे रहे हैं बेटा जिंदगी सुधार देने वाली है, याद रखना। चाहे मैं हूं, अतुल सर हो, अक्षय सर हो, आपके वैभव सर हो, आकांक्षा मैडम हो, ये सारे लोग शाम पांच बजे से लेके ग्यारह बजे तक कार्यरत है। आखिर किसके लिए? रिजल्ट के लिए। रिजल्ट यानी वो लास्ट घड़ी जिस जो हमारे तकदीर को तय करता है, उसके लिए मेहनत आज करनी होगी। कहते हैं ना कि जैसा बोओगे वैसा पाओगे, तो आज बोने का समय है, तो इसमें कोई कोताही ना करना, ठीक है ना। आगे चलते हैं। Dialysis is used when there is a failure of. Dialysis को हिंदी में कहते हैं अपोहन।
कहता है अपोहन का इस्तेमाल कब किया जाता है? जब किसमें विकार आ जाए, हार्ट में, हृदय में जब आ जाए तब डायलिसिस करते हैं क्या? फेफड़ों में जब हो जाए कोई विकार तब डायलिसिस करते हैं क्या? या फिर यकृत में कुछ हो जाए तब डायलिसिस करते हैं? या फिर अंततः वृक्कों में जब कुछ हो जाता है तब हम डायलिसिस करते हैं। तो जब वृक्काघात हो जाता है, किडनी फेलियर हो जाती है, किडनी अपना काम नहीं कर पाता, वृक्क के अंदर जो मूत्र निर्माण की प्रक्रिया होती है जो तीन चरणों से गुजरती है, जिसे हम परानिस्यंदन, चयनात्मक पुनर्अवशोषण और नालिकीय स्रावण, अंग्रेजी में अल्ट्राफिल्ट्रेशन, सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन और ट्यूबुलर सिक्रीशन कहते हैं, उनसे ना हो पाए तब जाके वृक्काघात होता है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी गुर्दे होंगे। रक्त का छनन नहीं हो पाता इसलिए आर्टिफिशियल हार्ट लंग मशीन का इस्तेमाल करना पड़ता है, जिस विधि को हम डायलिसिस कहते हैं। सही जवाब ऑप्शन नंबर डी है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सातवां चलते हैं। कहता है कि कृत्रिम हृदय किसे, कृत्रिम वृक्क किसे कहा जाता है? एक कृत्रिम वृक्क यानी किडनी किसे कहा जाता है? एक मशीन को, एक ट्रांसप्लांट यानी प्रत्यारोपण को, किसी दूसरे के वृक्क को, या others kidney from same body, एक ही शरीर से दूसरा वृक्क एक आर्टिफिशियल किडनी कहलाता है। जल्दी से बताइएगा क्या होगा सही जवाब। एकदम ताबड़तोड़ खेलना है बेटा सेशन को लाइक और शेयर करने में। सर जहां आप, sir you are, you are all the best, you all are best, thank you, thank you so much. तो बेटा एकदम सेशन को लाइक और शेयर करते चलेंगे। बेटा ऐसे सेशंस ना किसी भी प्लेटफॉर्म पे आपको मिलेंगे नहीं जहां पे हर एक क्वेश्चन को ब्रीफ में एक्सप्लेन भी किया जा रहा है, ठीक है ना। तो बेटा आर्टिफिशियल जो किडनी होती है इसे हम कहते हैं डायालाइजर, जो डायलिसिस कराती है उसे हम क्या कहते हैं, डायालाइजर, जो कि क्या होती है, एक हार्ट लंग मशीन होती है। कृत्रिम हृदय और गुर्दे हम बना के रखते हैं। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए मशीन हो जाएगा। डायलाइजर एक क्या है, मशीन है। तो so A will be the right answer. अगला सवाल question number eight, which one of the following genetic disease is sex linked? इनमें से कौन सा एक अनुवांशिक बीमारी है जो लैंगिक है? जल्दी से बताएंगे क्वेश्चन नंबर एट क्या होगा सही जवाब। जल्दी से एकदम ताबड़तोड़ खेलना है क्योंकि समय कम है हमारे पास। देखिए पचास होने वाले हैं हमारे पास, अब दस मिनट है और दस मिनट में हमें तुरंत बीस सवाल उड़ाने होंगे। तो इसमें से लैंगिक जो बीमारी है वो कौन सी है? तो बेटा रॉयल हीमोफीलिया। रॉयल हीमोफीलिया वो बीमारी थी जो हमारी प्रिंस ऑफ इंग्लैंड मतलब शाही खानदान से जुड़ी हुई थी। ब्लीडिंग डिजीज है जिसमें रक्त आ, रुकता ही नहीं, थक्का, रक्त रुकता नहीं, द्रवित अवस्था में रहते वो थक्का बनता ही नहीं, वो हमेशा द्रवित अवस्था में रहते हुए बहता चला जाता है। बेटा PDF पचास हजार बार नहीं पचास लाख बार बता दिया, कल सुबह इसको ओपन करके देखना, कमेंट बॉक्स में आपको मिलेगा, है ना। आप लोग परेशान हो जाते हो क्या आपको वीडियो खत्म होते आपको वीडियोस में नहीं दिखती?
क्या आप वीडियो को कभी भी किसी मिनट पे रोक के नहीं देख सकते? तब आपको ऑप्शन और क्वेश्चंस दोनों मिल जाते हैं। फिर बार बार PDF PDF क्यों चिल्लाते हो बेटा? आप अपना भी समय खराब करते हो, सामने वाले को पढ़ाने भी नहीं देते। देखिए, नाराज होने वाली बात नहीं है, यहां समझने और समझाने वाली बात है, क्योंकि हमें हर एक घंटे की मूल्य को समझनी होगी। आज अगर हम एक भी मिनट नुकसान ना करें तो शायद दो सवाल और डिस्कशन हो जाए। हमेशा तीस सवाल करवाता था, फिर चालीस पे आया, फिर पचास पे भी आया, आज देखो साठ सवालों के साथ आया है। किसके लिए? आपके लिए। तो समय का सबसे ज्यादा सदुपयोग करेंगे। आने वाले सोलह नवंबर को जब पेपर होंगे उसके बाद मस्ती कैसे कर, करते हैं ये हम सिखाएंगे आपको, लेकिन अभी फिलहाल उस मस्ती को रोक के यहां जबरदस्ती पढ़ाई करना है, मस्ती छोड़ जबरदस्ती पढ़ाई करना है। तो सही जवाब क्या होगा? Option number A, royal haemophilia एक ऐसी बीमारी है जो इंग्लैंड के राजशाही परिवार से जुड़ा हुआ था और वही एक अनुवांशिक बीमारी है, ना कि टे-सैक्स डिजीज, ना ही सिस्टिक फाइब्रोसिस, ना ही हाइपरटेंशन। अगला सवाल question number nine, counting of RBC. RBC का जो काउंटिंग है can be performed by haemocytometer, haemoglobinometer, clinostat या थर्मोमीटर। अगर आरबीसी का गिनती करना है तो उसके लिए किसका इस्तेमाल करेंगे? तो आरबीसी के अंदर मैंने आपको एक बार बताया था और नहीं बताया बेटा आज सीख लो, एक आरबीसी के अंदर 26.8 करोड़ हीमोग्लोबिन होते हैं। तो किससे गिना जा सकता है भाई? आरबीसी की काउंटिंग किससे कर सकते हैं? हीमोसाइटोमीटर से। हीमोसाइटोमीटर से कोशिकाओं की गिनती होगी और हीमोग्लोबिनोमीटर से हीमोग्लोबिन की गिनती होगी, इसलिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number A will be the right answer. ध्यान रखना बेटा, कहीं भी अगर गलती से हीमोग्लोबिनोमीटर लिख देते हो तो आपका जवाब गलत हो जाएगा। क्या होगा सही जवाब? साइटो, कोशिकाओं को का गिनती करना है, आरबीसी का गिनती करना है, कॉर्पसल, तो साइटो होना जरूरी है। सही जवाब ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल, फॉर्मेशन ऑफ ब्लड, रक्त के निर्माण को हम क्या कहते हैं? हिस्टोलाइसिस। तो बेटा लाइसिस का मतलब होता है ब्रेक डाउन और जेनेसिस का मतलब होता है फॉर्मेशन। तो यहां पूछा है फॉर्मेशन, मतलब ए तो नहीं होगा और डी तो नहीं होगा। हीमोलाइसिस मतलब रक्त का क्षय और हिस्टोलाइसिस मतलब उत्तक का क्षय, तो ना क्षय नहीं कराना है, कुछ बनाना है। तो जेनेसिस और पोएसिस दोनों का मतलब होता है निर्माण। तो हिस्टो शब्द का मतलब है उत्तक का निर्माण और हीमो का मतलब है रक्त रुधिर का निर्माण। तो बेटा बी नहीं होगा, option number C will be the right answer. एकदम एकदम option elimination method is the best method to solve any question, याद रखिएगा। अगला सवाल, blood is a kind of epithelial, क्या बाह्य उत्तक है, क्या यह जोड़ने वाला उत्तक है, क्या यह तंत्रिका का उत्तक है या यह उपास्थि है? तो ध्यान रखेंगे, कभी भी अगर कोई जख्म होती है, कभी भी अगर कोई जख्म होती है तो जब उसमें पसवस भर जाए, थोड़ी पसवस भर जाए, देखना कोई घाव फोड़ा फुंसी हो जाता है, उसमें पसवस हो जाता है, डॉक्टर के पास आप जाते हो तो ड्रेसिंग करते वक्त वो क्या करता है, आसपास की चीजों को बहुत बुरी तरीके से कुरेदता है। तो उस समय आपको गुस्सा बड़ा ज्यादा आता है, आप गाली वाली भी अंदर अंदर बहुत देते हो कि यार ये कमीना पता नहीं क्या करने वाला है, पूरे जोर जोर से वो और कुरेदता है। लेकिन डॉक्टर को अपना विज्ञान पता है, वो जानता है कि अगर मैं ढंग से साफ नहीं करूंगा तो सारे मवाद की कोशिकाएं यानी पसल्स बाहर नहीं आएंगे, जिससे इंफेक्शन दोबारा हो जाएगा।
दोबारा से इन पस कोशिकाओं का निर्माण हो जाएगा। लेकिन अगर इन सबको मैं साफ करके निकाल दूं और ताजे रुधिर का अगर फ्लो बन जाए, मतलब ओरिजिनल ब्लड का जिस जो संक्रमित नहीं है उसका बहाव बन जाए, तो देखना साफ करते करते जब खून निकल जाती है ना, तब जाके उसमें दवाई भर के और स्टिच कर दिया जाता है या गॉज लगा के वो ड्रेसिंग कर देते हैं, क्योंकि जैसे ही रुधिर आएगा तो वो संयोजी है, यानी कनेक्टिंग है, वो जोड़ेगा बेटे। रक्त इसलिए निकाला जाता है ड्रेसिंग करके ला क्योंकि वही जोड़ेगा, क्योंकि रक्त के अंदर ही ब्लड क्लॉटिंग प्रोटीन है, रक्त के अंदर ही डिफेंस प्रोटीन है, रक्त के अंदर ही प्लाज्मा है, रक्त के अंदर ही प्लेटलेट्स है। तो जितने भी फॉर्म्ड एलिमेंट्स होंगे, जितने भी आपके प्रोटीन्स देने वाले होंगे, जितने भी कोशिकात्व होंगे, जितने भी आपके पैरासाइटिक एलर्जी वेलर्जी से बचाने वाले कोशिकाएं हैं, वो सब रक्त, रक्त रुधिर में मौजूद हैं। इसीलिए कोई भी ड्रेसर या कोई भी डॉक्टर जब ड्रेसिंग करता है तो ताजे ब्लड का फ्लो कराता है, तो यह एक संयोजी उत्तक है, इसलिए संयोजी उत्तक कहा जाता है। रटने का कोई मतलब नहीं बनता, चाहे परीक्षा कैसी भी हो। अगर आप रट रहे हो अपने एग्जाम के लिए तो आप कुछ नहीं सीख रहे हो, अगर आप कहानी सुन रहे हो तो आप कुछ नहीं सीख रहे हो, अगर आप कोई चीज को पढ़ रहे हो और बैकग्राउंड में आपकी एक सीन चल रही है तो आप सीख रहे हो। अगर मैं कुछ बताऊं और बैकग्राउंड में एक तस्वीर चल रही है तो आप सीख रहे हो, और सिर्फ आप सुन रहे हो और मजे ले रहे हो तो बेटा कुछ नहीं सीख रहे हो। यही विज्ञान है, यही हकीकत है। आगे चलते हैं, अगला सवाल, oxygen transport is a function of, कहता है ऑक्सीजन का परिवहन किसका कार्य है? श्वेत रक्त कोशिकाओं का, लाल रक्त कोशिकाओं का, प्लेटलेट्स यानी विम्बाणुओं का या प्लाज्मा का। तो बेटा हकीकत यह है कि लाल रक्त कोशिकाओं का संतानवे प्रतिशत परिवहन कौन कराता है? ऑक्सीजन कराता है। तो 97 परसेंट, 97 परसेंट, 97 परसेंट ऑक्सीजन का जो ट्रांसपोर्ट है वो कौन कराता है? आरबीसी कराता है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number B will be the right answer. Oxygen transport is a function of RBC. तो मेन ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तेरहवें सवाल पे आते हैं भैया, तेरहवां सवाल क्या कहता है? कहता है the condition in which there is an abnormal decrease of white blood cell. Decrease, abnormal decrease बोला है भैया, इंक्रीज मत कह दियो। अब होता क्या है कि जैसे ही ल्यूकेमिया ऑप्शन में दिख जाए, अरे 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 ल्यूकेमिया दिखा, ल्यूकेमिया दिखा, ल्यूकेमिया दिखा, blood cancer, blood cancer, blood cancer, बेटा हौवे में नहीं जाना, देख लेना कि थोड़ी सी बात घुमा फिरा दी जाएगी और आपका आंसर गलत हो जाएगा। यहां कहा है अबनॉर्मल डिक्रीज, इंक्रीज नहीं। तो जब घट जाए व्हाइट, व्हाइट ब्लड सेल्स तो उसे हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? तो बेटा जहां जहां ये ल्यूकेमिया दिखे तो मतलब ये बढ़ रहा है, लेकिन जहां पीनिया दिखे मतलब घट रहा है। तो ल्यूकोपीनिया को हम कहते हैं डब्ल्यूबीसी का घट जाना। तो जब ल्यूकोपीनिया हो जाए मतलब अनियंत्रित तरीके से डब्ल्यूबीसी घट गई।
अनीमिया रक्त का क्षय होता है, ल्यूकोडर्मा का मतलब होता है स्किन संबंधित, ल्यूकोडर्मा स्किन संबंधित होता है, और ल्यूकेमिया आपकी ब्लड कैंसर होती है। सही जवाब इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? C will be the right answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर चौदह, फाइब्रिनोजन कहां मौजूद होती है? बेटा अब मार खाओगे आप सब, अगर इस सवाल का जवाब नहीं दिए तो आप मार खाओगे, क्योंकि रोज एक एक बात को समझाया जा रहा है कि फाइब्रिनोजन प्लाज्मा के अंदर जो प्रोटीन्स होती हैं उसमें सबसे बड़ा लार्जेस्ट ब्लड क्लॉटिंग प्रोटीन अगर कोई है तो वो फाइब्रिनोजन है। अगर आपसे प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन में पूछा जाए कि सबसे बड़ा ब्लड क्लॉटिंग प्रोटीन कौन, तो ये भाई फाइब्रिनोजन है। फाइब्रिनोजन कहां मौजूद है? लसिका में बिल्कुल नहीं, लीवर में बिल्कुल नहीं, पैनक्रियाज में बिल्कुल नहीं, ये रक्त के प्लाज्मा में मौजूद होती है। Option number C will be the right answer. कोई दिक्कत तकलीफ वाली बात नहीं। अगला सवाल, ब्लड ऑफ कॉकरोच, तिलचट्टे का खून लाल होता है, नीला सा होता है, हरा भरा होता है या फिर रंगहीन होता है? जल्दी बताएंगे, जल्दी बताइए, ए बी सी या डी। फास्ट बच्चे एकदम तगड़े से, लाइक और शेयर में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। कल के दिन में जो इस वीडियो को दोबारा भी देखे, बाद में भी देखे, तो उसे लगे कि हां पढ़ाई हुई है, पढ़ाई यहां होती है, क्वेश्चन समझ में आती है और हम आगे के लिए सशक्त बनते हैं। तो बेटा एक बार एक लाइक शेयर तो बनता है बच्चों। तो बेटा तिलचट्टे का जो खून होता है वो कलरलेस होता है, रंगहीन होता है। D will be the right answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सोलह है, थ्रोम्बोसाइट्स जो विम्बाणु होते हैं वो किससे संबंधित होते हैं? थ्रोम्बोसाइट्स जो विम्बाणु होते हैं वो किससे संबंधित होते हैं? तो कई बार बताया है, एक दो क्लास पहले भी बताया था, अगर आप हमसे क्लास करते हैं तो विज्ञान ब्लड यानी रुधिर में ना दौड़ा तो जो कहिए सो। तो ध्यान रखिएगा, विम्बाणुओं का मेजर काम है ब्लड क्लॉटिंग। ब्लड क्लॉटिंग यानी रक्त का थक्का बनाना। कैसे? तो ये एंडोथ्रोम्बोप्लास्टिन और एक्सोथ्रोम्बोप्लास्टिन का निर्माण कराता है। तो इसका मेन काम क्या है? ब्लड कोएगुलेशन, ना ही ट्रांसपोर्ट ऑफ रेस्पिरेटरी गैसेस, ना ही रिमूवल ऑफ नाइट्रोजनस वेस्ट, ना ही इनमें से सभी। सही जवाब option number A will be the right answer. कोई दिक्कत तकलीफ वाली बात नहीं। अगला सवाल, the muscles of the heart are, हृदय की जो मांसपेशियां होती है, बेटा समय का ध्यान रखना पड़ेगा, लग रहा है आज भी साठ सवाल नहीं हो पाएंगे। चलिए जल्दी से देखते हैं क्या हम साठ सवाल कर पाएंगे। हाँ या ना में जवाब दीजिए, जल्दी से बोलिएगा कि हाँ सर उड़ा देंगे, तब हम गियर नंबर बदलेंगे ना। हमारे पास कितना समय बचा है? हमारे पास बचा है समय तीन मिनट। तो तीन मिनट में गियर बदल के क्या हम तेरह सवाल कर लेंगे? हाँ या ना बताइए कि हाँ सर आज साठ सवाल करके ही मानेंगे। एक बार कमेंट में जल्दी से बोलिए कि हाँ सर करके ही मानेंगे, और नहीं तो बेटा आज पचास पे छोड़ देंगे, मतलब बीसवें सवाल पे छोड़ देंगे। अगर आपको लगता है कि नहीं सर हम तीस सवाल कर सकते हैं तो जल्दी कमेंट बॉक्स में कि हाँ सर करेंगे, स्पीड बढ़ाइए, हाँ सर करेंगे, स्पीड बढ़ाइए। तो बेटा मैं स्पीड बढ़ाऊंगा, आपको अपने जवाब देने का भी तादाद बढ़ाना होगा और संख्या वहां बढ़ाइए बच्चों, जितना ज्यादा मजा आएगा मजेदार होगा।
कोएगुलेशन हो गया, yes sir yes sir yes sir yes sir yes sir, एकदम तगड़े हैं तगड़े हैं तगड़े हैं, हाँ सर हाँ सर हाँ सर हाँ सर, एकदम तगड़े, चालू तैयार है। बताइए क्या होगा सही जवाब? क्वेश्चन नंबर 17 बताइए क्या होगा सही जवाब। बेटा स्ट्राइटेड एंड इनवॉल्यूंटरी, हमारे इच्छा के अधीन नहीं है और धारीदार भी होते हैं, तो सही जवाब option number A will be the right answer. धारीदार होता है और हमारे इच्छा के विधून, इच्छा के अनुरूप नहीं होता। अगला सवाल, the blood of cockroach shows following characteristic except one. तिलचट्टे के खून में देखें तो इनमें से सारे गुण हैं सिवाय एक के, वो कौन सा है? कि वो ऑक्सीजन को कैरी करता है, ऐसी बात है क्या? सिवाय एक के। इट कलेक्ट्स मेटाबॉलिक वेस्ट, बिल्कुल सही। It contain several kind of corpuscles within haemoglobin, बहुत सारी और भी चीजें हैं जो अपने कोशिकाओं में वो कैरी करता है। It serves to distribute nutrient directly to every part of the body. और जो कॉकरोच का रक्त है वो पूरे शरीर में जो ये पोषक तत्व है उनको पहुंचाता है, लेकिन वो ऑक्सीजन को कैरी करता है, ये बात जो है थोड़ा पचा नहीं, तो option number D will be the right answer, ध्यान रखिएगा। इनमें से सारे बयान सही है सिवाय एक के, और वो है ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कहता है कि blood platelets are found in all vertebrates, all chordates, mammals only या बर्ड्स एंड मैमल्स। रक्त की प्लेटलेट्स कहां पाई जाती हैं, किन में पाई जाते हैं? सारे कशेरुकियों में, या फिर सभी कॉर्डेट्स यानी जिन, जिनमें कशेरुक दंड होता है, केवल स्तनधारियों में, या फिर पक्षी और स्तनधारियों में। और इसका सही जवाब option number C will be the right answer. सिर्फ मैमल्स में ही प्लेटलेट्स पाया जाता है। जो प्लेटलेट्स यानी विम्बाणु है वो सिर्फ कहां पाया जाता है? केवल और केवल स्तनधारियों में पाया जाता है। C will be the right answer. अगला सवाल, what is an antigen? प्रतिकण क्या है? टॉक्सिक सब्सटेंस, एक विषाक्त पदार्थ, एक काइंड ऑफ प्रोटीन, एक प्रकार का प्रोटीन होता है, रक्त के विम्बाणु होते हैं या फिर रक्त की कणिकाएं होती हैं। क्वेश्चन नंबर 20 जल्दी बताइए, ए बी सी या डी। तो antigens are proteins, antigens are proteins, ध्यान रखिएगा जितने भी प्रतिकण होते हैं वो सब क्या है? एक प्रकार के प्रोटीन है, एक प्रकार के क्या है? प्रोटीन है। B will be the right answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 21वां कहता है कि blood plasma from which fibrinogen is removed is known as, जिसमें से फाइब्रिनोजन निकल दिया। तो बेटा फाइब्रिनोजन था क्या? तो फाइब्रिनोजन प्लाज्मा का प्रोटीन था, तो प्लाज्मा के अंदर से प्लाज्मा के प्रोटीन को बाहर निकालेंगे तो बचा हुआ सख्त क्या बनता है? सीरम बनता है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। देखो बेटा एकदम 15 सेकंड नहीं 10 सेकंड में बनाने वाले सब सवाल हैं, दड़ दड़ बनेगा कि भाई प्लाज्मा के अंदर से प्लाज्मा का प्रोटीन निकाल दीजिए, प्लाज्मा के अंदर से अगर हम प्लाज्मा के प्रोटीन्स को निकाल दें तो जो बचता है उसी को हम सीरम कहते हैं। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 22, pH of blood remains constant due to blood pressure, buffer action, perspiration या रेस्पिरेशन। कहता है रक्त का पीएच स्थिर रहता है रक्तचाप की वजह से, बफर की कार्रवाई की वजह से, पसीने की वजह से या श्वसन की वजह से। जल्दी बताएं। क्वेश्चन नंबर बाईसवां जल्दी बताएंगे क्या होगा सही जवाब। तो बेटा रक्त में जो बफर एक्शन होता है ना, वह उसके पीएच को मेंटेन करता है, मतलब उसके अम्लता और क्षारकता को नियंत्रित किए रखता है। तो option number B will be the right answer, buffer action is the correct answer. अगला सवाल, intravascular clotting of blood is known as. अगर रक्त की, रक्त वाहिनी के अंदर अगर रक्त का थक्का बन जाता है, रक्त वाहिनी के अंदर अगर रक्त का थक्का बन जाता है तो उसे अनीमिया कहते हैं, ल्यूकोपीनिया कहते हैं, थ्रोम्बोसिस कहते हैं या थ्रोम्बिन कहते हैं। जल्दी बताइएगा क्या होगा सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 23, अगर रक्त के रक्त वाहिनी के अंदर अगर थक्का बन जाए तो उसे हम क्या कहते हैं? तो बेटा इसे हम थ्रोम्बोसिस कहते हैं। C is the right answer. उसको हम क्या कहते हैं? थ्रोम्बोसिस कहते हैं। तो जब रक्त वाहिनी के अंदर रक्त का थक्का बन जाए तो उसे हम थ्रोम्बोसिस कहते हैं। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। अगर आपसे पूछा पूछा जाए कि रुका हुआ थक्का ज्यादा डेंजरस होता है या चलता हुआ थक्का ज्यादा डेंजरस होता है, तो याद रखना मूविंग क्लॉट is dangerous. ऐसा थक्का जो चलता रहता है वो हमेशा डेंजरस होता है। So option number C is the right answer इसमें। अगला सवाल, the pH of normal urine of man ranges from. मानव पेशाब का जो पीएच है यानी पावर ऑफ हाइड्रोजन है वो कहां से कहां तक लाई करता है? 6 से 8, साढ़े चार से 6, ढाई से 6 या 8 से 10। क्वेश्चन नंबर 24 बताइएगा, मानव जो यूरिन है वो कहां से कहां तक लाई करता है? तो देखिए मानव पेशाब के अंदर ग्लूकोज की मात्रा ज्यादा है, कीटोन बॉडी ज्यादा है, पस है, इन्फेक्टिव कोई एजेंट है, तो अंदर पदार्थों के और जल के और बाकी खनिज के अनुसार इसका जो पीएच है वो 6 से 8 यानी हल्का अम्लीय अम्ल, अम्लीय से हल्का क्षारीय के बीच होता है। सही जवाब option number A will be the right answer. अगला सवाल question number 25, the nerve message enter the cell through. कहता है तंत्रिका का जो संदेश है वो कोशिका में किसके थ्रू एंटर करता है? तो जब कभी भी अगर आपने एक न्यूरॉन को देखा होगा, जब कभी भी आपने न्यूरॉन को देखा होगा तो नीचे तंत्रिकाक्ष ऐसे होती है और ये क्या होती है? वृक्षाभ, इसे हम क्या कहते हैं? डेंड्रॉन्स कहते हैं। बेटा नीचे वाला ढंग से नहीं बनाया तो ये मत सोचना कि सर ये कैसा न्यूरॉन है, बेटा नीचे वाला बनाया ही नहीं क्योंकि हमें ऊपर वाले से मतलब है। बीच में यहाँ पे क्या होती है? नाभिक होती है, न्यूक्लियस होती है और भी बाकी सारे तत्व होते हैं। तो जब भी बाहर से किसी संदेशों को लेना होता है तो उसके लिए काम आता है ये डेंड्राइट, इसे हम क्या कहते हैं? वृक्षाभ, इसे हम कहते हैं वृक्षाभ, अंग्रेजी में इसी को क्या कहा जाता है? डेंड्राइट। तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। वृक्षाभ के द्वारा हम न्यूरल इंपल्स को कोशिकाओं के अंदर यानी सेल बॉडी के अंदर, कोशिका पिंड के अंदर एंटर कराते हैं। Option number A will be the right answer. अगला सवाल question number 26, which one of the following act as a communication system. इनमें से संचार प्रणाली की तरह कौन काम करता है? रुधिर, तंत्रिका, लसिका या फिर एंजाइम।
इनमें से संचार प्रणाली का कौन काम करता है? तो न्यूरॉन के मदद से ही सारा मैसेज एक जगह से दूसरे जगह तक हमारे शरीर में जाता है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B will be the right answer. वो तंत्रिका है जिसके माध्यम से संचार प्रसार का काम मानव शरीर में होता है। Option number B will be the right answer. कहता है thermoregulatory centre in the human brain is, हमारे मानव मस्तिष्क में वह हिस्सा जो कि हमारे तापमान का नियमन करता है। तो चाहे तापमान का नियमन हो या फिर हमारे भूख प्यास का नियमन हो या फिर हमारे व्यवहार, हमारे इमोशन, मोह, लोभ, प्यार, ईर्ष्या, इन सब का नियमन हो, या फिर हमारे 24 घंटे के जैविक घड़ी का नियमन हो, या फिर हमारे तापमान का ही नियमन क्यों ना हो, इन सब का नियमन कराता है हमारा हाइपोथैलेमस, जो कि प्रमस्तिष्क यानी फोर ब्रेन का हिस्सा है। ध्यान रखिएगा, सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 28वां, the part of brain in control of voluntary muscles, ऐच्छिक पेशियों को कौन केंद्रित करता है, कंट्रोल करता है? बताइएगा क्या होगा सही जवाब। ऐच्छिक पेशियों को, तो हमारे शरीर में ऐच्छिक पेशियां वही कहलाती हैं जो कंकाल से जुड़ी हुई होती हैं, जो स्केलेटल सिस्टम से जुड़ी हुई होती हैं। तो जो हमारे कंकाल से जुड़ी हुई होगी उनको अगर कोई केंद्रित कर पाएगा तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी सेरिब्रम के अलावा और कुछ नहीं हो सकता। मेड्यूला ओब्लोंगाटा तो आपके खांसने छींकने, regulation of heart beat, cerebellum आपकी फाइन एंड स्किलफुल मूवमेंट मतलब चलने डोलने हिलने मुड़ने को कंट्रोल करता है। पोन्स आपकी रेगुलेशन ऑफ कार्डियक रिदम, आपकी switch off point of inspiration मतलब श्वसन के केंद्र, इन सबको कंट्रोल करता है। लेकिन जब बात आए ऐच्छिक पेशियों को कंट्रोल करने का तो वो करता है सेरिब्रम। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 है कि ओल्फैक्टरी एरिया, तो ओल्फैक्टरी मतलब सूंघने वाला, तो किससे कंसर्न्ड है भाई? स्मेल से, साइट से, हियरिंग से या स्पीच से? तो ना ही वो भाषण से जिम्मेदार है, ना सुनवाई से जिम्मेदार है, ना दृष्टि से, वो गंध से जिम्मेदार है। और ये फोर ब्रेन का हिस्सा भी होता है, ओल्फैक्टरी लोब जो होती है वो प्रमस्तिष्क का हिस्सा भी होता है। सही जवाब ऑप्शन नंबर ए ही होगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 30, और ये आज का आखिरी सवाल है बच्चों, साठवां सवाल है। तीस तीस के दो सेट्स बनाए थे मैंने, तो जल्दी से बताइए क्या होगा सही जवाब। The brain is covered by meninges, bone, skin या ऑल ऑफ the above. मस्तिष्क जो है वो किससे घिरा हुआ है? मस्तिष्क के ऊपर की परतों से, अस्थि से, चर्म यानी त्वचा से, या फिर all of the above. Brain is covered by meninges, bone, skin और ऑल ऑफ the above. बड़े ही आसान सा सवाल है, जल्दी से बताइए ब्रेन किससे कवर किया हुआ है? मेनिंजेस, बोन, स्किन या ऑल ऑफ the above? जल्दी से बताएंगे ए, बी, सी या D. And the correct answer is बेटा ऑल ऑफ the above. जिनने लिया होगा उनका जवाब गलत है। Only option A is the right answer. मस्तिष्क के ऊपर के जो तीन लेयर हैं उसे हम क्या कहते हैं? ड्यूरा मैटर, उसके बाद एरेक्नॉइड मैटर, और एरेक्नॉइड के नीचे सबसे पतला और पारदर्शी जो लेयर होता है उसे हम क्या कहते हैं? पाया मैटर कहते हैं। तो ये तीन परतें होती हैं और तीनों परतें को एक साथ मेनिंजेस कहा जाता है। तो सही जवाब option number A will be the right answer. मुझे उम्मीद है आज का ये जो सेशन है जिसमें मैंने 60 सवाल आप सबके सामने डिस्कशन कराए, वो आपके आने वाले एग्जामिनेशन में आपको बहुत ज्यादा मदद करने वाली है। और साथ ही साथ जिस बैच के बारे में मैंने बताया SSC सिलेक्शन पोस्ट, उसका जरूर ध्यान रखें और कूपन कोड Y double two three का इस्तेमाल करें, कूपन कोड Y double two three का इस्तेमाल करें, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और आप अपनी तैयारी में कोई कमी नहीं छोड़ोगे। मुझसे अगर विज्ञान पढ़ना होगा तो आपको विज्ञान एकदम जड़ से लेके शीर्ष तक पढ़ाने की दावा मैं लेता हूं। ठीक है, चलिए आज के लिए बस इतना ही। और लाइक और शेयर में कोई कमी ना करना, और जहां तक हो सके आप बताओ भी कि ताकि कल के दिन में और भी लोग आए, शेयर करिए। और कल फिर मिलते हैं ठीक 10 बजे इसी उम्मीद, इसी उत्साह और इसी जज्बे के साथ, ताकि इस बार सिलेक्शन हमारा हो। जय हिंद बच्चों, जय हिंद, थैंक यू।